Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, इंडिया में मार्च 2020 के बाद 1 दिसंबर 2020 को सभी medical college re-open हो रहे हैं। जो स्टूडेंट ऑलरेडी एमबीबीएस कर रहे हैं उनका University exam फरवरी में है। इस कारण जो 2020 न्यू बैच के लिए न्यू एकेडमिक सेशन स्टार्ट होगा वो फर्स्ट फरवरी 2021 से होगा। अभी Nmc ने कॉलेज ओपन होने के बाद क्या सेफ्टी मेजर्स से फॉलो करने हैं, इसके लिए गाइडलाइंस तैयार की है। इसमें स्टूडेंट, पेरेंट और कॉलेज स्टाफ सभी को ये गाइडलाइन फॉलो करनी होगी। तो आप इसकी वेबसाइट पर N M C dot O R G dot in पर जैसे ही visit करेंगे तो ये guideline for reopening of medical college लिखा है, इसको डाउनलोड करके ये गाइडलाइन आप देख सकते हैं। तो इस गाइडलाइन में मैं आपको मेन मेन पॉइंट्स बता देता हूँ। इसमें इसमें सबसे पहले लिखा है कि सभी स्टूडेंट को, फैकल्टी को, एम्प्लॉयज़ को और विजिटर्स को ये नॉर्म्स फॉलो करने हैं। इसमें फिजिकल डिस्टेंस सिक्स फीट का होना चाहिए और इसमें मास्क वगैरह लगाया हुआ होना चाहिए। इसमें इसके बाद में हैंड वाश है वो सोप से करना है फोर्टी से सिक्सटी सेकेंड तक। इसके बाद में अगर कोई बीमार हो जाता है तो उसकी तुरंत ही उसके बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। इसके बाद में आरोग्य सेतु ऐप हर एक स्टूडेंट, स्टाफ सभी के मोबाइल में इंस्टॉल होनी चाहिए। इसके बाद में आगे इसमें कैंपस के लिए भी इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं और हॉस्टल के लिए भी इसमें इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं कि हॉस्टल कब कैसे ओपन करना है, उसमें क्या नॉर्म्स होनी चाहिए, किस हिसाब से हॉस्टल आपने ओपन करना है। इसके बाद पेरेंट और गार्जियन के लिए भी लिखा है कि पेरेंट और गार्जियन ये ध्यान रखें कि उनका जो बच्चा है वो घर में बिल्कुल सेफ्टी मेजर्स यूज कर रहा है। इसके बाद में पेरेंट्स से अगर बच्चा कुछ ठीक से महसूस नहीं कर रहा है तो उसको बाहर ना भेजें। इसके बाद में बच्चे के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड होना चाहिए, ये इंश्योर करें पेरेंट्स। इसके बाद में बच्चे को हेल्थी फूड दें ताकि इम्यूनिटी बरकरार रहे, इसमें इम्यूनिटी इंक्रीज हो। इसके बाद में इसमें लिखा है कि पेरेंट्स से अपने बच्चे को एक्सरसाइज करने के लिए कहें, जैसे योगा हो गया, इसमें और बाकी सारी एक्सरसाइज हैं फिजिकल फिटनेस के लिए, तो वो करने के लिए कहें। इसमें स्टूडेंट के लिए भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, तो ये स्टूडेंट के लिए जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं वो आप देख सकते हैं। इसमें तकरीबन इंस्ट्रक्शंस वही हैं जो पेरेंट्स के लिए हैं। तो इस प्रकार से ये Nmc ने एक नोटिस दिया है इसको आप देख सकते हैं इन गाइडलाइनों को डाउनलोड करके। बाकी जानकारी, बाकी अपडेट आपको जैसे ही मिलेगी मैं इन्फॉर्म कर दूंगा। इसका शेड्यूल का मैं वीडियो बना चुका हूं, कब कौन से ईयर की एग्ज़ाम होगी, University exam कब होगी, ये सारा वीडियो मैं पहले इस चैनल पे बना चुका हूं, तो आप ये वीडियो डाउनलोड करके देख सकते हैं अगर आपको शेड्यूल चेक करना है MBBS का। तो दोस्तों मिलेंगे नई अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ आपसे फिर। तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।